Hi everyone, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे बहुत ही सुंदर सा Knitting पैटर्न। इस डिज़ाइन को आप लेडीज़ कार्डिगन में, जैकेट में, श्रग में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के स्वेटर में, फ्रॉक में एज ए बॉर्डर भी यूज़ कर सकते हैं। तो आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से इस तरह से दिखता है। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको जो फंदे चाहिए होंगे वो 12 के मल्टीपल से होंगे, यानी कि 12-12 के मल्टीपल से आपने इसके फंदे लेने हैं, प्लस तीन फंदे एक्स्ट्रा रखेंगे, एक फंदा साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए, दो फंदे एस स्टिच के लिए, तो आपका ये डिज़ाइन अच्छे से सेट हो जाएगा। और ये जो डिज़ाइन है ये दस रॉ का डिज़ाइन है। तो चलिए फैन बनाते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पर सत्ताईस फंदे लिए हैं, चौबीस फंदे बारह के मल्टीपल से लिए हैं, दो बार बारह बारह फंदे लिए हैं तो चौबीस फंदे हो गए। तीन फंदे इसके एक्स्ट्रा लिए हैं, एक फंदा साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए, दो फंदे स्टिच के, तो सत्ताईस फंदे हो गए। नीचे से बेस देने के लिए दो रो उल्टे फंदों के साथ निकाल ली है। तो चलिए बनाते हैं पहली रो सीधी साइड। एस स्टिच स्लिप करेंगे, धागा आगे, स्टार्टिंग में दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, जाई डालेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, धागा आगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे उल्टा बुनते हुए। ये देखिए दो फंदे छोड़कर यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने चार फंदे उल्टे बनाए, जाई डाली, एक फंदा सीधा, जाई डाली, चार फंदे उल्टे, तीन फंदों का एक फंदा उल्टा बुनते हुए बनाया है। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे। चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, जाई डालेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, धागा आगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, लास्ट में दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे उल्टा बुनते हुए। तो देखिए पैटर्न के स्टार्टिंग में और लास्ट में दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे उल्टा बुनते हुए, और सेंटर में जितने भी फंदे होंगे वो तीन फंदों का एक फंदा ही बनेगा। एस स्टिच है, एस स्टिच सीधा बना लेंगे। पहली रॉ कंप्लीट हो गई है, दूसरी रॉ रॉन्ग साइड, इस रॉ में सारे फंदे उल्टे उल्टे बनाएंगे। हर बार इसकी रॉन्ग साइड सेम ही बुनेंगे उल्टे उल्टे फंदों के साथ।
तो देखिए तीसरी रो सीधी साइड एज स्लिप करेंगे। स्टार्टिंग में दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे उल्टा बुनते हुए। रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, धागा पीछे दो बार एक फंदा सीधा बुनेंगे, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा जाई डालेंगे वन, एक फंदा सीधा जाई डालेंगे टू, एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे उल्टा बुनते हुए। तो देखिए दो फंदे छोड़कर यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने तीन फंदे उल्टे बनाए, एक दो बार एक फंदा सीधा बुना, जाई डाली, एक दो, एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे, तीन फंदों का एक फंदा उल्टा बुनते हुए बनाया है। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करते जाएंगे। तो देखिए तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, दो बार एक फंदा सीधा जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा जाई डालेंगे वन, एक फंदा सीधा जाई डालेंगे टू, एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन। लास्ट में दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे उल्टा बुनते हुए, एज it is सीधा बना लेंगे। तीसरी रो कंप्लीट हो गई है। चौथी रो रॉन्ग साइड, सारे फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे। पांचवी रो और सीधी साइड एज it is slip करेंगे। स्टार्टिंग में दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे उल्टा बुनते हुए। यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। दो फंदे उल्टे, एक दो, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, एक दो, एक फंदे के सात फंदे बनाएंगे। सेंटर का फंदा है, इस पर एक फंदे के सात फंदे बनाएंगे। एक बार सीधा बुनेंगे वन, जाई डालेंगे टू, सीधा बुनेंगे थ्री, जाई डालेंगे फोर, सीधा बुनेंगे फाइव, जाई डालेंगे सिक्स, सीधा बुनेंगे सेवन। दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे उल्टे, एक दो तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे उल्टा बुनते हुए। ये देखिए दो फंदे छोड़कर यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे उल्टे बनाए, दो फंदे सीधे, एक फंदे के सात फंदे बनाए, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे बनाए और तीन फंदों का एक फंदा बनाया है। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करते जाएंगे। तो देखिए दो फंदे उल्टे, एक दो, दो फंदे सीधे, एक दो, एक फंदे के सात फंदे बनाएंगे, सीधा बुनेंगे वन, जाई डालेंगे टू, सीधा बुनेंगे थ्री, जाई डालेंगे फोर, सीधा बुनेंगे फाइव, जाई डालेंगे सिक्स, सीधा बुनेंगे सेवन, दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे उल्टे, एक दो, लास्ट में दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे उल्टा बुनते हुए, ए स्टिच सीधा बुन लेंगे। पांचवी रो कंप्लीट हो गई है। छठी रो रॉन्ग साइड, सारे फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे। अब देखिए सातवीं रो है और सीधी साइड है, एस स्टिच स्लिप करेंगे। स्टार्टिंग में दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे उल्टा बुनते हुए, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा उल्टा, ग्यारह फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, एक फंदा उल्टा, तीन फंदों का एक फंदा उल्टा बुनते हुए। ये देखिए दो फंदे छोड़कर यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा उल्टा बनाया, ग्यारह फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, तीन फंदों का एक फंदा बनाया। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करते जाएंगे। तो देखिए एक फंदा उल्टा, ग्यारह फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ग्यारह। एक फंदा उल्टा, लास्ट में दो फंदों का एक फंदा एज it सीधा बना लेंगे। सातवीं रो कंप्लीट हो गई है। आठवीं रो रॉन्ग साइड सारे फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे। नौवीं रो सीधी साइड एज it slip करेंगे। स्टार्टिंग में दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे उल्टा बुनते हुए। ग्यारह फंदे सीधे, यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। ग्यारह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। धागा आगे, तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे उल्टा बुनते हुए। ये देखिए आगे के दो फंदे छोड़कर यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने ग्यारह फंदे सीधे बुने, तीन फंदों का एक फंदा बनाया। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे तो देखिए ग्यारह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। लास्ट में दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एज स्टिच सीधा बुन लेंगे। तो देखिए नौवीं रो कंप्लीट हो गई है। दसवीं रो रॉन्ग साइड सारे फंदे उल्टे उल्टे बनाएंगे। तो देखिए दसवीं रो कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे और ऐसे ही बार बार इसकी one two ten row repeat करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलें।
तो मिलते हैं ऐसे ही और नए नए पैटर्न के साथ। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।